प्रदेश की मुख्यमंट्रियोगी आदितिनाथ ने तहसील सहजनवा की मुरारी इंटर कॉलेज में बार रहत खाद्यान किट का वित्रण किया इस जौरान मुख्यमंट्रियोगी ने कहा कि पिछले 15 दिनों से पूर्वी उत्तर प्रदेश और नेपाल में भारी बारिस के कारण पूर्वी उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए लगभग 15 जिले बार की चपेट में हैं गोरिकपूर जनपत के 304 गाओं बार से प्रभावित हैं इनके बचाओ के लिए 450 नावो तथा 50 स्टीमर भी लगाये गया है बार से प्रभावित गाओं में जनहानी और धनहानी को रोकने का प्रयास किया गया है उन्होंने कहा कि प्रशासन एवम जन प्रतिनिदी बार से बचाओ राहत के लिए पूरी ताकत के साथ प्रतिवधिता से कारे कर रहे हैं उन्होंने कहा कि जिला प्रशासन को इसपष्ट निर्देश दिया गया है कि बचाओ राहत को पूरी प्रतिवधिता के साथ आगे बढ़ाएं इसमें किसी भी प्रकार की लापरवाही नहीं होनी चाहिए मुख्यमंद्री ने कहा कि बरसात के समय गाउं में पानी आने के कारण वहां तमाम प्रकार की जल जनित बीमारियों का खत्रा रहता है इसके लिए क्लोरीन की टैबलेट के साथ दवा आदि का वित्रण गाउं में करने की विवस्था की गई है स्वास्ते विवाग की टीम लगातार गाउं में लोगों की स्वास्त आदि की जाच करे और कैम्प भी लगाए उन्होंने कहा कि स्वास्ते विवाग एंटी स्नेक वेनम इंजेक्सन तथा एंटी रैविज वैक्सीन हर जगा प्रयापत मातरा में उपलब्दिता सुनिश्चि किये गए हैं मुक्की मंत्री ने कहा कि बाड की राहत के लिए अभी से सरकार उपाय प्रारंब कर रही है कल से एक अभियान चल रहा है वास्वक्षिता वासिनेटाइजेशन फॉगिंग डोर टू डोर स्क्रिनिंग जिसमें किसी भी वैक्ति को किसी प्रकार की विमारी से पी सकते हैं जिससे बीमारी को समय रहते नियंत्रित किया जा सके इसके लिए वरिष्ट अधिकारी हर जिले में तैनात किये जा रहे हैं जो इनकी समीक्षा करेंगे इस औसर पर विधायक सहजनवा सीतल पांडे सहित विविन जन प्रतिनी दिगड एवं वरिष्ट अधिकारी गड़ उपस्थित रहें पार की भीषण विधीसी का देखने को मिल लई है इस आपदा के समय में जिस धहरे के साथ आप सभी इस आपदा का सामना कर रहे हैं मैं आप सब का रिदय से विदंदन करता हूँ और आप मैं कम से ही मैं बार प्रभावित जन्पदों के सर्वेक्षण के साथ बचा और आहत कार्वियों की भी समिक्सा करते भी आ रहा हूँ अभी मुझे सहे जन्पदों और आसपास की छेत्रों में गार प्रभावित गाओं को देखने और अभी बार समागरी वितंद करने का उसर भी मुझे प्राप्त हुआ है अभी मुझे तो गाओं में जाना भी है आपका की समय संकट की समय प्रधानमंत्री मोदी जी भी भारत सरकार भी और राज्य सरकार भी आपके साथ में है पोरा प्रसासन यहां के विधायद जी, सिसीतल पांडे जी, सेश्वनी तिरपाडी जी, जिलाध भेक्स युदिष्टिर सिंग जी यहां के सभी प्तारीकारी, कारेकर्ता, भ्लाक प्रवोक और अन्मे सभी जन्त प्रतिन जिगन जन्ता जनार्दंक की सेवा में पूरी इमानदारी के साथ प्रतिकज़ता के साथ लगे हुए है गोरपुर जन्पत के 304 गाओं इस बार से प्रभावित है इन सब में जन्ता की सहता रहत बचाओं के लिए 405 नाओं और 50 से दिक स्ट्रीमर लगाई गई है आज इस्ट्रीमर की संख्या और बढ़ाई जा रही है प्रसासन को पहले से इस पुस्ट निर्देश दिये गए है कि वहाँ बचा और राहत को पूरी प्रतिकज़ता के साथ आगे बढ़ाए इस समझ में कोई लापरवाही नहीं होनी चाहिए और प्रसासन यहाँ पे जन प्रतिकज़तियों के साथ मिल करके पूरी तप्रता के साथ जनता जनार्दन के सेवा में लगी है राहत के पैकेट भी आपने देखे होंगे हर प्रभावित और पीडिक परिवार को 10 किलो चावल, 10 किलो वाटा, 10 किलो अलू, 2 किलो दाल, नमाग, मर्च मसाले, बरसाती और भी अन्य समागरी, चनार्जोजाई सभी प्रयाप्त मात्रा में प्लब्द करवा रहे हैं ये भी विवस्ता की जा रही है कि दवा की मेडिसिन किट भी हर पीडिक परिवार को फ्लब्द कराया जारा है उसमें पूरा लिखा जा रहा है कि किन इस्तितियों में कौन सी दवा कब लेनी है क्लोरीन की टैबलेट भी क्योंकि इस समय पर साथ का पानी है इसके कारण डाइरिया की सिकायट हो सकती है अन्य जल जनी बिमारियां हो सकते इसके लिए क्लोरेन की गोलियां भी वित्रित की जा रही है जिससे अगर किसी भी बेक्ति के सामने कोई समस्य आती है तो डॉक्टर्स की टीम भी हर बाड़ रभवरे छेतर में निरंतर दोड़ा कर रही है बहुत सारी जाके कैम भी कर रहे है कंटोर डूम के मात्यम से बाड़ चोक्यों के मात्यम से निरंतर हर इस्तिदिपा निगराणी रखने का कारिभी क्या जा रहा है जल्पदस्तर पर प्रयाप्त संसाधन और प्रयाप्त धंडासी उप्लब्द कराई गई है हर एक जलाप्रसासन को इस बारे में कहा गया है कि अगर किसी प्यक्ति की दुखत मौत होती है तो चार लाग की साहता पीडिक परिवार को ततकाल कर ले आथा के कारण किसी के पसो पालतो पसों को नुक्सान होता है फैस, गाय, पकरीग या फिर मुर्गी या अन्य जो भी है इन सब को नुक्सान होता है तो ने भी आठिक साहता उपलब्द करवा दे मकान छतिग्रस्त होता है पक्का मकान है ज्यानवे हजार उपे ततकाल ने कच्चा मकान है उसके लिए भी साहता की रासी उपलब्द करवाने की विवस्ता की गई है बाड़ उन्दी की चपेट में अगर बोरा मकान चला गया है तो जमीर का पक्ता के साथ साथ मुख्यमंत्री आवास योशना से भी मकान उपलब्द करवाने के लिए अगर आधिस पहले से निल्गत के गए है और यह भी विवस्ता की जा रही है एक फसल के नुकसान का अभी से जायजा लेकर के उन्स सभी को उसकी सायता उपलब्द करवाने समय से मौदा हर पीडिक किसान को मिल जाए आधिसा के कारण किसी किसान की या किसी बटाईतार की दुखत मिर्टो होती है उस परिवार को आफ़ा राहत मत से उसको भी धंदास उपलब्द करवाने सांथ, बिच्छू, जंगली जानवार या हवारा कुस्तों की काटने से उस समय एंटी स्नेक वैनम और एंटी देविज वैक्सीन क्या उसकता पड़ती है हर हॉस्पिटल में वैक्सीन और एंटी स्नेक वैनम भी उपलब्द कराया गया है कि सांथ या जोने जहरे गे जिवों से कोई नुकसान पहुंसता है तो निस्तितियों में बचाओ के लिए इंजेक्शन तत्काल उपलब्द कराया जा सके यह हर जगे उपलब्द करवाया गया है सरकार इस बारे में पूरी इमानदारिय और प्रतिपता के साथ आपके साथ खड़ी है कि आपता और संकट के समय बिसले देड़ वर्स से तो कभी करोना के कारण कभी बाढ़ के कारण, कभी किसी इनने कारण से लोगों के सामने पर इसानी है लेकिन इस आफ़ा के समय में सरकार आपके साथ में खड़ी है आपके हर संकट में आपको भरपूर सयोग करेगी नदी अपने खत्रे के लेवल से काभी उपर बह रही है काभी ज़्यादा उसमें पानी की स्किती है लगातार उसमें दिगरानी रखी जा रही है समय से किये गए कारे यहाँ पर सहिजन्मा डुमरिया तदबंद पर भी चोर्मार डिटायट तदबंद पर माड़ तदबंद पर गुक्ता रुबार बान पर भी यहाँ पर कारे हुआ और पार्ट के ठिक पहले ही यहाँ पर लगभख साड़े पंदर करोड रुपे की धन्रासी इन तदबंदों की मरमार तदबंद जो भी आउस्यप उपाय की जा सकते थे इन पर खर्च करके उन्हें सुरक्सित करने का पुरप्रियास किया गया है जिसके करण तदबंद सभी सुरक्सित हैं पानी की मात्रा मदी अपने ख़द्रे के लिवल से काफी उपर बह रही है लेकिन तदबंद मजबूत होने के कारण इस सभी अभी सुरक्सित हैं लेकिन साजाने उस सतर्प्ता की आउसक्ता है कल से एक विसेस अभियान चलेगा और मैं चाहूंगा कि सभी जन प्रतिनिवी उसके साथ जुड़े बाड के बाड अभी बाड का कारियर अगले तेन-चार दिनों के अंदर प्रसाजन से कहा गया कि हर पीडिक परिवार को रहत, पैकेट, रहत की सामकरी अगले तेन-चार दिन के अंदर हर हाल में अप्लब्द करवा दिया जाए लेकिन बाड विबाड तमाम प्रकार की ऐसी बीमारियां होती है जो जल जनित और विश्णों जनित होती है उससे जन धन की हानी न हो कल से एक विसेस अभियान चलना है हर जीने में बरिश्ट अधिकारी भीजे गए हैं सच्चता, सेनिताजेशन, फौगिंग, छड़काओ बिमारी से बचाओ के लिए स्क्रिनिंग की विवस्ता अन्य तमाम प्रकार की कारिक्रम प्रारम होंगे मैं सभी जन प्रजिन्दियों से पील करूंगा कोई अपने फेड में रहकर के जनता जनार्दम की सेवा के लिए कारे करें जिससे आपदा के साथ-साथ इस बाड़ की बिबीसी का के बाद भी कोई संकट आता है तो से समय से निफ्ता जा सके इस संकट के समय में सरकार आपके साथ मैं है आप सब के सोप और समर्दी की कामना करता हूँ धन्यवाद जय है